Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. आज का ये सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है because this is the most demanded session from your side. आप लोगों ने मुझसे कहा था कि मैम ब्लड रिलेशन पर सेशन लेके आओ जिसमें हम लोग सीटिंग अरेंजमेंट करें डिफरेंट डायरेक्शंस में। जब सबके सब लोग डिफरेंट डायरेक्शंस में बैठे हैं, मतलब कुछ इनसाइड फेस करके बैठे हैं और कुछ आउटसाइड फेस करके बैठे हैं, साथ में उनके ब्लड, ब्लड रिलेशन हो और साथ ही साथ एक और वेरिएबल भी हो जो हमें वहां पे एडजस्ट करना हो। तो आप लोगों की ही डिमांड पे आज का ये सेशन रहेगा। I hope आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। सुबह ये क्लास नहीं अपलोड हो पाई कुछ रीज़न की वजह से, तो इसलिए sorry for inconvenience and I hope कि आप थोड़ी सी इस चीज़ के साथ कॉपरेट कर लोगे। रात वाली क्लास अपने ही टाइम पे आएगी, उसको मिस मत करना। और आज की जो क्लास रहेगी वो भी आपका एक मोस्ट डिमांडेड सेशन है जो आप लोगों ने मुझसे लास्ट वीडियो में डिमांड किया था कि मैम ये कैसे हुआ ये बताओ, तो वो सेशन रहेगा। नाम मैं अभी आपको नहीं बताऊंगी because रात को आएगा तो आपको अपने आप पता चल ही जाएगा। रात का सेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, उसको भी अटेंड करना मत भूलना। अब इस पजल को हम लोग सॉल्व करेंगे, उससे पहले आप खुद से बनाने की कोशिश कीजिए। वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बनाइए और मुझे बताना कि आपसे खुद से बना या फिर नहीं बना। आज हम स्टैंडर्ड टाइम की बात नहीं करेंगे कि हमें कितना स्टैंडर्ड टाइम लगना चाहिए इस क्वेश्चन को बनाने में। आज हम ये बात करेंगे कि आपने इस क्वेश्चन को कितना समझा और अपनी समझ से ये क्वेश्चन कैसे बनाया और कैसे नहीं बनाया, ठीक है। तो उस चीज़ पे आज हमारा फोकस रहेगा। अब हम बात करेंगे कि इसने हमें क्वेश्चन में क्या बोला है। ओके, सबसे पहले देख लो, इसने कहा है कि कुछ फैमिली मेंबर्स हैं, फैमिली मेंबर्स के नेम दे रखे हैं, ये लोग एक सर्कुलर टेबल के राउंड बैठे हैं। इनमें से चार लोग इनसाइड फेस कर रहे हैं और चार लोग आउटसाइड डायरेक्शन में फेस कर रहे हैं। There are only three married couples. इस फैमिली में सिर्फ और सिर्फ थ्री मैरिड ही कपल्स हैं और सभी के सभी जो है उनको डिफरेंट फूड्स पसंद है। डिफरेंट फूड्स के नाम हमें यहाँ पे दे रखे हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि इसी ऑर्डर में इन लोगों को ये चीज़ें पसंद हो। आगे हमें यहाँ पे दी गई है एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो कि हम आगे यूज करेंगे और अपनी जो अरेंजमेंट है उसको बनाएंगे। तो ये वाला जो क्वेश्चन है आज का, ये बहुत ही ज़्यादा है मेंस लेवल का, लेकिन ऐसा क्वेश्चन है जो आज आपका ब्लड रिलेशन का एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर देगा और सीटिंग अरेंजमेंट का भी एक एक कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर कर देगा। सबसे पहले बोला है कि A is the son of C and sits third to the left of B, who sits third to the right of the one who likes idli. इतनी बड़ी लाइन है, इसको टुकड़ों में पढ़ेंगे। सबसे पहले ये देखो, A is the son of C. Blood relation में मैं क्या करूंगी, अगर आपने मेरे प्रीवियस सेशंस अटेंड नहीं किए हैं तो मैं एक बार आपको दोबारा से बता देती हूँ। हम लोग मेल को डिनोट करते हैं बॉक्स से, फीमेल को डिनोट करते हैं सर्कल से। अगर हमें ब्रदर सिस्टर का रिलेशन एक दूसरे के साथ दिया हो तो हम लगाते हैं सिंगल लाइन हॉरिजॉन्टल। अगर हमें मदर फादर का रिलेशन दिया गया है एक दूसरे के साथ तो भी ऐसा ही तो लगेगा डबल लाइन हॉरिजॉन्टल। मदर फादर का एक दूसरे के साथ मतलब ये क्या हो गए, हस्बैंड वाइफ हो गए। हस्बैंड वाइफ का रिलेशन दिया होगा तो हम लोग क्या करेंगे, डबल लाइन हॉरिजॉन्टल। और अगर इनका मदर फादर का अपने बच्चों के साथ रिलेशन दिया गया है, मदर फादर का अपने बच्चों के साथ मतलब इनका रिलेशन दिया गया है, तो हम लोग लगाएंगे सिंगल लाइन वर्टिकल। क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई? तो इसी पूरे जो सिंबल्स हैं उस पर हमारा क्वेश्चन चलेगा। सबसे पहले बोला गया है कि A is the son of C. C का जो बेटा है कौन है, ए है। ऐसे ही बनाएंगे इसको। एंड मतलब जब भी एंड दिया हो तो समझ लेना कि सबसे पहले वाले की बात की गई है, जब भी हु दिया हो तो समझ लेना कि इसके साथ वाले की बात की गई है, क्योंकि यहाँ पे एंड दिया मतलब पहले वाला, पहले वाला कौन सा मतलब ए। ए जो है बी के थर्ड टू द लेफ्ट में बैठता है, जो कि इसको बाद में पढ़ेंगे। हमारे पास सबसे पहले आठ लोग हैं यहाँ पे, उनके हम लोग यहाँ पे अरेंजमेंट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो सर्कल्स इसीलिए लिए ताकि हमारे पास अगर पॉसिबिलिटी ज्यादा बनती है तो हम दूसरे सर्कल में इसको जो है प्लॉट कर देंगे। डन। अब यहाँ पे हमें ये इसने नहीं बताया कि ये जो है सेंटर की तरफ फेस करके बैठा है या सेंटर के बाहर की तरफ फेस करके बैठा है, ठीक है। ए जो है बी के थर्ड टू द लेफ्ट में है। अब बी की डायरेक्शन हमें नहीं पता तो हम दो केसेस यहाँ पे लेते हैं। एक केस में तो बी जो है वो इनसाइड फेस कर रहा है और एक केस में बी जो है वो आउटसाइड फेस कर रहा है। इतनी बात समझ में आ गई। अगर बी इनसाइड फेस करेगा तो थर्ड टू द लेफ्ट कहाँ पे हुआ, वन टू एंड थ्री, ए यहाँ पे आ जाएगा, यही बोला गया था। और अगर मैं बोलूँ कि आउटसाइड फेस कर रहा है मतलब उल्टी डायरेक्शन में बैठा है, इससे उल्टी डायरेक्शन में आपको जाना है, मतलब वन टू एंड थ्री, ए कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ए। बी के बारे में क्या बोला गया है, बी किसके साथ में बैठा है, B sits third to the right of the one who likes idli. B third to the right उसके बैठा है जिसको इडली पसंद है। अब हमें यहाँ पे ये नहीं पता कि इडली वाले की डायरेक्शन क्या है, या तो राइट या तो इनसाइड है या तो आउटसाइड है, नहीं पता। तो हम लोग यहाँ पे इस कंडीशन को इस तरीके से नोट कर लेते हैं कि इडली जिसको पसंद है उसके थर्ड टू द राइट में बी ऐसे भी बैठ सकता है, और अगर इडली जो है उसका आउटसाइड फेस है तो बी कहाँ पे बैठ जाएगा, यहाँ पे बैठ जाएगा। समझ में आ गई इतनी बात? दोनों केसेस लिख लिए हमने। H is the son in law of B, ठीक है, एच जो है बी का सन इन लॉ है। सन इन लॉ का मतलब क्या हुआ, उसकी बेटी के साथ जिसकी शादी हुई होगी, मतलब उसका दामाद। बी की एक बेटी जरूर होगी, डेफिनेटली होगी, उसका जो हस्बैंड होगा उसका नाम क्या है, एच है।
G likes dosa and is the maternal grandmother of E. G को डोसा पसंद है और किसकी मटर्नल ग्रैंड मदर है? ई की ग्रैंड मदर है। अब यहाँ पे मटर्नल का मतलब क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पे देखो, एम से शुरू हो रहा है मतलब मदर से रिलेटेड होगा। अगर पटर्नल लिखा हो पी से रिलेटेड है मतलब पापा, फादर से रिलेटेड होगा। मटर्नल ग्रैंड मदर का क्या मतलब हुआ कि उसकी नानी लगी। मदर की साइड से तो जो ग्रैंड मदर होती है वो नानी लगती है ना, तो जी जो है वो ई की नानी लगती है। यहाँ पे बना लेते हैं, जी जो है ई की नानी लगती है, मतलब जी की डेफिनेटली एक बेटी जरूर होगी, उसका आगे जो चाइल्ड होगा वो कौन होगा? ई होगा। ई के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है तो हम लोग इसका जेंडर यहाँ पे नहीं बता सकते हैं। और जी को क्या पसंद है? डोसा पसंद है। Done. D is the sister in law of the one who is married to C. D उसकी सिस्टर इन लॉ है जिसकी शादी सी से हुई है। सी की शादी जिससे हुई है इस इंसान से, उसकी जो सिस्टर इन लॉ है वो कौन है? डी है। अब यहाँ पे दो केसेस बन सकते हैं। देखो, सिस्टर इन लॉ का मतलब भाभी भी हो सकता है और ननद भी हो सकता है। अगर मैं कहूँ कि भाभी होगी तो डेफिनेटली इसका कोई भाई होगा इस पर्सन का, और उसकी जो वाइफ होगी वो कौन होगी? डी होगी। समझ में आ गई आपको बात? अगर D is the sister in law of the one who is married to C है, मतलब ये जो सी के साथ मैरिड है पर्सन, इसका कोई भाई जरूर होगा और उसकी आगे जो वाइफ होगी वो इसकी क्या लगी? भाभी लगी। मतलब डी कौन लगी? भाभी लगी। एक केस और बन सकता है कि सी की अगर मैं बहन बना दूं डी यहाँ से, ये केस बना रही हूं मैं, डेफिनेट आंसर नहीं दे रही हूँ। अगर मैं इसकी यहाँ से बहन बना दूं तो क्या ये इसकी क्या लगी? ननद लगी। ननद भाभी का रिलेशन हुआ यहाँ से। समझ रहे हो आप मेरी बात को? अगर मैं बोलूं, अगर मैं इसका जेंडर बता रही हूँ, क्या बता रही हूँ? जेंडर बता रही हूँ। अगर एक लड़की होगी और यहाँ पे डी इसकी बहन हो जाएगी तो क्या मतलब होगा उसका? तो उसका मतलब ये होगा कि डी जो है वो इसकी सिस्टर इन लॉ है। एक और केस बन सकता है, अगर मान लो ये लड़की नहीं है, ये लड़की है और ये लड़का है। अब अगर इसके हस्बैंड का रिलेशन बताना है तो मतलब अगर इसकी कोई साली हुई, मतलब इसकी वाइफ की कोई बहन हुई तो भी सिस्टर इन लॉ लगेगी। That means अगर ये इसकी वाइफ होती है तो उसकी जो बहन होती है वो भी सिस्टर इन लॉ लगेगी। एक और केस बन सकता है, अगर ये मान लो ये मैंने आपको बताया मेल है, इसके साथ में इसका कोई भाई हो और उसकी आगे वाइफ हो, मतलब कौन बन गई? इसकी भाभी बन गई, तो वहां से भी सिस्टर इन लॉ निकल सकती है। तो ये जो लाइन है थोड़ी सी अभी कंफ्यूजिंग है, इसको हम लोग ऐसे करके छोड़ देते हैं बिकॉज यहाँ पे बहुत सारे केसेस बनेंगे। A is the immediate neighbour of H. A और एच जो है वो साथ में बैठे हैं, ठीक है। B has only one daughter who is married to the one who likes pav bhaji. B की सिर्फ एक ही डॉटर है, ये हमने इसकी डॉटर बनाई थी, और उसके साथ मैरिड है जिसको पाव भाजी पसंद है, मतलब डेफिनेटली एच को पाव भाजी पसंद होगी। अब आप बोलोगे यहाँ पे हमने इसी को ही क्यों लिया, क्योंकि उसने यहाँ पे बोला है ओनली वन डॉटर, सिर्फ एक ही डॉटर है, तो मतलब एक डॉटर का हमने यहाँ पे केस लिया था ना, तो मतलब इसकी यही डॉटर होगी जिसके हस्बैंड को पाव भाजी पसंद होगी, और पाव भाजी किसको पसंद है, एच को पसंद है। The son of B likes pasta, B के बेटे को पास्ता पसंद है। अब इसकी बेटी तो बनाई, डेफिनेटली यहाँ से इसका बेटा भी बनेगा, और इस बेटे को क्या पसंद होगा, पास्ता पसंद होगा। And is facing the same direction as that of B. B और बी के बेटे की डायरेक्शन जो है वो सेम है, तो यहाँ से लिख लेते हैं B and son direction is same. C is the maternal uncle of E. फिर से मटर्नल आया, मतलब मदर की साइड से, मदर की साइड से मतलब अगर इसकी मदर का कोई कजन है तो वो क्या होगा, मटर्नल अंकल बन जाएगा। तो C is the maternal uncle of E. यहां से सी का तो हमें जेंडर पता चल गया कि अंकल है, मतलब डेफिनेटली मेल है, तो यहाँ पे इसकी वाइफ डेफिनेटली आ जाएगी। समझ में आ रही है आपको बात? और मैंने आपको यहाँ पे बताया था क्योंकि इसने बोला मटर्नल अंकल है, मटर्नल अंकल का मतलब क्या हुआ कि इसके मदर की साइड से है, डेफिनेटली मदर का कजन होगा। अगर ये इसकी मदर है, इसका कोई भाई है, कजन इन द सेंस भाई भी हो सकता है, मतलब भाई भी हो सकता है, कजन भी हो सकता है, इसका कोई भाई होगा, ठीक है, इसका जो भाई होगा वो कौन होगा, सी होगा। समझ रहे हो? मटर्नल अंकल तो ऐसे बनेगा ना। और यहाँ पे हमें बताया गया है कि सी की जो वाइफ है, एक वाइफ यहाँ पे डेफिनेटली है, और सी का बेटा यहाँ पे ए डेफिनेटली है। अगर मैं इस केस को देखूं, ये केस हमने इसमें इंप्लीमेंट कर दिया तो मैं इसको कैंसिल आउट यहाँ से कर देती हूँ। Done. C sit second to the right of G. C जो है जी के सेकंड टू द राइट में बैठा है, जो कि एक हु का मतलब क्या हुआ, सेकंड वाला। जी जो है immediate neighbour of her husband है। जी का जो हस्बैंड है, डेफिनेटली अगर जी का हस्बैंड है तो जी क्या हुई, एक वाइफ हुई, एक फीमेल हुई, यहाँ से जी का एक हस्बैंड भी होगा। जी और जी का जो हस्बैंड है वो एक दूसरे के साथ में बैठे हैं, और सी जो है जी के सेकंड टू द राइट में है। अगर मैं बोलूं जी के सेकंड टू द राइट में सी ऐसे भी आ सकता है अगर वो इनसाइड फेस करे, और अगर वो आउटसाइड फेस करे तो सी ऐसे भी आ सकता है। और जी और उसका हस्बैंड जो है वो साथ में बैठे हैं, मतलब एक दूसरे के नेबर हैं, ठीक है। The one who likes Maggi sits third to the right of grandson of B. B के ग्रैंडसन के थर्ड टू द राइट में, ठीक है। जिसको मैगी पसंद है वो बी का ग्रैंडसन है। अब देखो ग्रैंडसन इसका यहाँ से भी बन सकता है और अगर इसकी कोई वाइफ आ जाए तो यहाँ से भी बन सकता है, समझ में आ रही है। तो अगर ये वाला केस और ये वाला केस ग्रैंडसन का बनता है, डेफिनेटली इन दोनों में से एक कोई ग्रैंडसन होगा और इस ग्रैंडसन को क्या पसंद होगी, मैगी पसंद होगी, ठीक है। बी डज नॉट, बी जो है the one who sits third to the right of the one who likes Maggi sits third to the right of the grandson. अच्छा, ग्रैंडसन को मैगी नहीं पसंद, ये जो ग्रैंडसन के थर्ड टू द राइट में बैठा है उसको मैगी पसंद है, तो हम यहाँ से लिख लेते हैं बी का ग्रैंडसन, उसका थर्ड टू द राइट जो बैठा है उसको मैगी पसंद है। अगर वो इनसाइड देख रहा है, आउटसाइड देखेगा तो उल्टे डायरेक्शन हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे स्पेस नहीं है तो मैंने एरो लगा दी, मतलब इसकी जो डायरेक्शन है वो ऑपोजिट भी हो सकती है। बी को मैगी नहीं पसंद है, बी को मैगी नहीं पसंद तो हम लोग यहाँ लिख लेते हैं बी को मैगी नहीं पसंद। इसको मैं यहाँ से इरेज कर देती हूँ बिकॉज हमारे पास स्पेस की थोड़ी सी कमी है यहाँ पे, क्योंकि हम लोग क्वेश्चन एक ही उस पर लेते हैं ना स्लाइड पे, और आंसर भी एक ही स्लाइड पे लेते हैं, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पे हो जाती है, ठीक है। अब आगे क्या बोला है उसने ये देख लेते हैं, क्या आपको इतना समझ में आ गया? A has only one cousin who like fries. A का सिर्फ एक ही कजन है, कजन मतलब उसका रियल ब्रदर या फिर रियल सिस्टर नहीं है, मतलब चाचा की बेटी, बेटा या बेटी हो सकता है या फिर मामा का हो सकता है, लेकिन रियल नहीं है। तो यहाँ से आप देख सकते हो ए का सिर्फ एक कजन कौन है, ई। डेफिनेटली ए का एक ही कजन बन रहा है ई, और ई को क्या पसंद है, फ्राइज पसंद है। यहाँ से डेफिनेट केस बन रहा है। हम अब देख लेते हैं हमारे पास ऑलरेडी कितनी अरेंजमेंट आ चुकी है, 1 2 3 4 5 6 और 7, मतलब हमारे पास सिर्फ एक की ही और अरेंजमेंट बची है जो हमने यहाँ पे करनी है। Done. C is the only son of B, C is the only son of B. B का इकलौता बेटा कौन है, सी है। बी का इकलौता बेटा सी है और सी के अरेंजमेंट हम लोग यहाँ पे कर चुके हैं। और आपको भी पता है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्सन की अरेंजमेंट यहाँ पे बची है, राइट। सिर्फ और सिर्फ एक ही अरेंजमेंट यहाँ पे बची है। और अगर आप इस डायग्राम को देखो तो सी की डेफिनेटली एक बहन है और उसका डेफिनेटली पति कौन है, एच है।
इस डायग्राम को देखो, सी की डेफिनेटली एक बहन है और उसका डेफिनेटली एक पति कौन है, एच है, जिसको पाव भाजी पसंद है, राइट। यहाँ से हमारी आठ लोगों की ऑलरेडी अरेंजमेंट हो चुकी है। अब अगर आपको बी को कहीं फिट करना है तो बी की स्पेस आपके पास एक ही बच रही है, ये वाली, और तो कहीं आप बी को फिट नहीं कर सकते। अगर आप बोलो कि मैं बी को यहाँ पे बना दूं तो आपके पास यहाँ पे टोटल नौ लोग आ जाएंगे, जबकि आप यहाँ पे नौ लोग नहीं लगा सकते हो। तो डेफिनेटली जो बी होगा वो कौन होगा, जी का हस्बैंड होगा। और यहाँ पे हमने बोला था जी और हस्बैंड, मतलब जी और बी एक दूसरे के क्या हो जाएंगे, नेबर हो जाएंगे। समझ में आ गई इतनी बात, क्लियर? बढ़े आगे। आगे बोला है mother and the aunt of E, mother of E, यहाँ पे मदर ऑफ ई है, mother and the aunt of E are immediate neighbours, मतलब ई की जो मदर है और ई की जो आंट है वो इमीडिएट नेबर्स है। यहाँ पे आप लोग देखो ए बी सी डी गायब है, ई एफ भी गायब है, जी और एच। तो डेफिनेटली इनमें से एक ई की मदर होगी और एक ई की आंट होगी, राइट। और यहाँ पे बोला है कि ये दोनों इमीडिएट नेबर्स हैं, तो हम यहाँ से एक अंदाजा लगा सकते हैं कि डी और एफ जो है वो एक दूसरे के नेबर्स हैं। The one who likes sandwich sits third to the left of the one who likes pizza. ठीक है, जिसको सैंडविच पसंद है वो पिज्जा के थर्ड टू द लेफ्ट में बैठा है, तो अगर पिज्जा इनसाइड है तो सैंडविच यहाँ आ जाएगा, और अगर पिज्जा आउटसाइड है तो सैंडविच यहाँ आ जाएगा। डन। आगे बोला है daughter in law of G does not like idli. Daughter in law कौन है जी की, ये हो गई, इसका बेटा और उसकी आगे बहू। इसको इडली नहीं पसंद, तो यहाँ पे हम लोग इडली लिख के क्रॉस कर देते हैं। The one who likes pav bhaji sits third to the left of the one who likes dosa. देख लेते हैं डोसा किसको पसंद है, जी को। पाव भाजी किसको पसंद है, एच को। तो डेफिनेटली इसने क्या बात करी है, जो एच है वो third to the left of किसके बैठता है, जी के बैठता है। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं जी के थर्ड टू द लेफ्ट में कौन है, एच है, अगर वो इनसाइड देख रहा है। अगर वो आउटसाइड देख रहा है तो one two and three H यहाँ पे आ जाएगा। C is not facing inside, not facing inside का मतलब क्या है, आउटसाइड देख रहा है सी, और सेम डायरेक्शन किसकी है, ई की। डेफिनेटली सी और ई जो है वो क्या देख रहे हैं, आउटसाइड में देख रहे हैं। तो हमारे पास यहाँ पे आउट वाले कौन कौन से पर्सन आ गए, सी और ई आ गए। Neither the grandmother nor the mother of E are immediate neighbour of E. Grandmother कौन हुई ई की, जी हो गई, और मदर कौन हुई, डी या एफ में से एक हुई। जी और डी या एफ में से जो एक है वो ई के नेबर्स नहीं है। तो हम लोग यहाँ पे कैसे लिखेंगे, जी और डी या एफ में से एक जो है वो ई के नेबर नहीं है।
डन। ए को सैंडविच नहीं पसंद है, तो हम लोग कहाँ लिखे हैं, इसको हम लोग यहाँ पे अंडरलाइन कर लेते हैं। Okay, H is facing the same direction as that of E, और यहाँ पे आपको पता था ई आउटसाइड देख रहा है, मतलब एच भी क्या करेगा, आउटसाइड देखेगा, ठीक है। G has only one grandson, G का सिर्फ और सिर्फ एक ही ग्रैंडसन है। अगर जी का सिर्फ और सिर्फ एक ही ग्रैंडसन है तो ग्रैंडसन यहाँ से ए आ चुका है, दैट मीन्स डेफिनेटली ई जो होगी वो क्या होगी, ग्रैंड डॉटर होगी। ई जो होगी वो क्या होगी, ग्रैंड डॉटर होगी। डी लाइक्स इडली, यहाँ पे हमने इडली लिखा था तो इडली को काट के आप इडली के ऊपर आप क्या लिख लो, डी लिख लो। यहाँ पे भी क्या लिख लो, डी लिख लो। यहाँ पे हमने सारी की सारी जो कंडीशंस थी अच्छे से नोट कर ली हैं। अब हमें क्या करना है, प्लॉट करना है। आप लोग पूछते हो कि मैम कौन सी कंडीशन पहले उठाई जाए जिससे हमारा क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इधर आपने बी और ए को लिखा है, तो डेफिनेटली आप कंडीशन वो उठाओगे जिसमें बी और ए यहाँ से रिलेट हो रहे हैं। बी और ए के लिए बी यहाँ पे आपके पास आया जिसमें आप बी और डी के अरेंजमेंट कर सकते हो, तो आप यहीं से ही शुरू करो। इसने बोला था डी के थर्ड टू द राइट में बी है, डी के थर्ड टू द राइट में बी है। अगर मैं बोलूं कि ये इनसाइड देख रहा है तो डी को यहाँ पे आना चाहिए, अगर इनसाइड देखेगा तो one two and three third to the right यहाँ पे आना चाहिए। दैट मीन्स इस केस में इनसाइड वाला केस एप्लीकेबल नहीं होगा, डी यहाँ से आउटसाइड देखेगा। डी क्या देखेगा, आउटसाइड देखेगा। डी के, डी को इडली पसंद है और उसके थर्ड टू द राइट में कौन है, बी है, ये केस बन सकता है। और यहाँ से डी के लिए सिर्फ यही जगह बच रही है जहां पे डी यहाँ पे आ सकता है, इडली यहाँ पे आ सकती है। और इस केस में अगर डी इनसाइड देखेगा तभी उसके थर्ड टू द राइट में कौन आ जाएगा, बी आ जाएगा। ये हमने यूज कर लिया, इसको हम लोग कट कर देंगे। डन। आगे देखो उसने क्या बोला है, अब हमारे पास ए भी आ गया, बी भी आ गया और डी भी आ गया। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। आगे देखो यहाँ पे आप एक चीज और आपने मिस अगर कर दी हो तो हमें डायरेक्शंस का सबसे पहले पता लगाना था। इसने यहाँ पे बोला बी और बी का जो बेटा है उसकी सेम डायरेक्शन है, ठीक है। यहाँ पे बी है और बी का बेटा कौन है, सी है, मतलब बी और सी की डेफिनेटली सेम डायरेक्शन हुई और हमें पता है सी आउटसाइड देख रहा है तो डेफिनेटली बी क्या करेगा, कहाँ देखेगा, आउटसाइड देखेगा। दैट मीन्स ये जो इनसाइड वाला केस है ये कैंसिल आउट हो जाएगा, हमें बी कहाँ पे लेना है, आउटसाइड पे ही लेना है। क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई? तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अभी बी को कहाँ लेंगे, आउटसाइड पे लेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग इसकी सारी की सारी जो है अरेंजमेंट यहाँ पे कर देंगे। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन में उसने सबसे पहले बोला था, एकदम उसकी स्टार्टिंग की लाइन थी कि सिर्फ चार लोग जो हैं वो इनसाइड देख रहे हैं और चार लोग जो हैं वो आउटसाइड देख रहे हैं। Four are facing inside and four are facing outside. तो अगर आपको पता चल गए कि चार लोग जो आउटसाइड देख रहे हैं वो ये ये है, तो दैट मीन्स बचे हुए जितने भी लोग होंगे वो कहाँ देखेंगे, इनसाइड देखेंगे। तो इधर से बी आउटसाइड, डी यहाँ पे आ जाएगा इडली, और ए यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट कंडीशन हम क्या लेंगे कि बी और जी एक दूसरे के नेबर्स हैं। क्या है? नेबर्स हैं। तो बी और जी नेबर्स, तो जी यहाँ पे भी बन सकता है और जी यहाँ पे भी बन सकता है। और जी यहाँ पे आपको पता चल गया कि सी, ई, एच और बी जो है वो आउटसाइड देख रहे हैं, तो definitely A, A B C D F और जी जो है वो कहाँ देखेंगे? इनसाइड देखेंगे। तो जी कहाँ पे देखेगा? इनसाइड देखेगा। समझ में आ गई? इसको भी हमने काट दिया। अब जी के सेकंड टू द राइट में कौन है? सी है और जी इनसाइड देख रहा है। सेकंड टू द राइट यहाँ पे बनेगा, सेकंड टू द राइट यहाँ पे नहीं बन सकता, मतलब जी जो है वो यहाँ पे नहीं आ सकता। हम इसको कंटिन्यू करते हैं। समझ में आ गई? जी की एक कंडीशन यहाँ पे और दी गई थी कि जी के second to third to the left में एच बैठा है। अगर जी इनसाइड देख रहा है तो ऐसे बनेगा, आउटसाइड तो देख ही नहीं रहा। जी के थर्ड टू द लेफ्ट में एच बैठेगा तो मतलब one two and three, H कहाँ पे बैठ जाएगा? यहाँ पे। इधर से हमें पता है कि जी को क्या पसंद है? डोसा पसंद है। ठीक है, यहाँ पे हमने जितने, और एच को क्या पसंद है? पाव भाजी पसंद है, तो यहाँ पे भी हम लोग पाव भाजी लिख लेते हैं। हम इसको कंटिन्यू कर रहे हैं, ये वाला केस अभी हमारा कैंसिल हो गया था। ठीक है, उसके बाद आप देखो ये भी कंडीशन यूज हो गई। उसके बाद हम और कौन सी कंडीशन यूज कर सकते हैं? ये वाली, डी और एफ जो है एक दूसरे के नेबर हैं। आपको ये देखना है कि जो मैंने ऑलरेडी कंडीशंस प्लॉट कर दी है यहाँ पे और जो सर्टेन मेरे पास आ चुकी हैं उससे कौन कौन सी कंडीशंस कनेक्ट हो रही हैं। डी और एफ नेबर हैं तो डेफिनेटली एफ यहाँ पे आ जाएगा, और तो कोई एफ बनेगा नहीं ना, ऊपर भी नहीं बन सकता, डेफिनेटली यहाँ पे एफ आ जाएगा, मतलब डी और एफ हमारे यहाँ पे आ चुके हैं। ओके डन। यहाँ पे बोला गया है कि जी डी एफ में से ई के नेबर नहीं है, तो डेफिनेटली आप देख सकते हो यहाँ पे सारे के सारे आ चुके हैं, सिर्फ एक ई ही नहीं आया, तो ई हमारा यहाँ पे आएगा। इस कंडीशन का कोई मतलब ही नहीं बचता। अब यहाँ पे आपके पास कंडीशंस देखो, डायरेक्शंस सी ई एच और बी की पता है कि आउटसाइड है, तो बी की लगा दी, सी की भी लगा दो, एच की भी लगा दो और ई की भी लगा दो आउटसाइड। बाकी सारों का फेस कहाँ हो जाएगा? इनसाइड में हो जाएगा। चार फेस इनसाइड, चार फेस आउटसाइड। क्या आपको इतना समझ में आ गया? ठीक है, ये भी हमने यूज कर ली थी ना। और A is a neighbour of H, ये ऑलरेडी यहाँ से आ चुका है, डन, ये कंडीशन भी यूज हो गई। अब यहाँ पे बोला गया है कि बी का जो ग्रैंडसन है उसके थर्ड टू द राइट में मैगी, मतलब जिसको मैगी पसंद है वो बैठता है, तो बी का ग्रैंडसन यहाँ पे कौन है? ए। ए के थर्ड टू द राइट में कौन आएगा? मैगी वाला आएगा। ए इनसाइड देख रहा है, मतलब third to the right one two and three. F को क्या पसंद होगी? मैगी पसंद होगी। बी को मैगी नहीं पसंद, ये ऑलरेडी कैंसिल आउट हो गया। अब हमारे पास यहाँ पे एक कंडीशन बचती है जिसमें आप देखो पिज्जा के थर्ड टू द लेफ्ट में सैंडविच वाला बैठा है। पिज्जा और सैंडविच को लगाना है और उससे पहले हम लोग यहाँ पे ये देख लेते हैं कि ई को फ्राइज पसंद है, तो ई के आगे हम लोग फ्राइज लिख देंगे। अब पिज्जा और सैंडविच को आपने लगाना है जिसमें, जिसमें आप क्या करोगे, पिज्जा के थर्ड टू द लेफ्ट में सैंडविच को लगाओगे। पिज्जा को अगर मैं यहाँ लगाऊं तो वन टू एंड थ्री सैंडविच यहाँ पे लग सकता है, लेकिन इस लाइन में उसने बोला था कि ए को सैंडविच नहीं पसंद, मतलब पिज्जा यहाँ पे नहीं आ सकता। पिज्जा को अगर मैं यहाँ लगाऊं तो one two and three sandwich यहाँ पे नहीं आ सकता। देन डेफिनेटली पिज्जा कहाँ पे आएगा, यहाँ पे, और सैंडविच कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे। पिज्जा और सैंडविच हमारे यहाँ पे आ गए, समझ में आ गया। अब हमारे पास सी के लिए कौन सी डिश बच रही है जो सी को पसंद है? सी को क्या पसंद है? पास्ता पसंद है। बाकी सारी डिशेस आ गई। अब हमें सिर्फ और सिर्फ अपने ब्लड रिलेशन को यहाँ पे पूरा करना है, जो हमने इधर अपना ब्लड रिलेशन यहाँ पे बना दिया था। डन। हमारे पास सिर्फ डी और एफ की यहाँ पे जगह बच रही है, डी और एफ की जगह बच रही है। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि डी को क्या पसंद है, इडली पसंद है, और इस पर्सन को इडली नहीं पसंद, मतलब डेफिनेटली डी यहाँ नहीं आ सकता, तो डी कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, और एफ कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। डी यहाँ पे आ जाएगा, एफ यहाँ पे आ जाएगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इस पर्सन को इडली नहीं पसंद और यहाँ पे हमने लिखा है कि डी को क्या पसंद है, इडली पसंद है। तो यहाँ पे हमारी जो अरेंजमेंट थी एकदम पूरी हो चुकी है। स्टेप बाय स्टेप हमने सारी कंडीशंस ली, स्टेप बाय स्टेप हमने जो है सारी कंडीशंस को पूरा किया और डेफिनेटली I know कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, आपके बेसिक्स भी क्लियर हो गए होंगे, आपको अरेंजमेंट भी अब करनी आ गई होगी। अब आपको कोई भी डाउट जो है इस क्वेश्चन में नहीं रहा होगा, ऐसा मैं मान के चल रही हूँ, क्योंकि हमने कंडीशंस जो है पॉइंट बाय पॉइंट कनेक्ट करी थी यहाँ पे। ठीक है, अब हम देख लेते हैं इसके क्वेश्चंस क्या हैं। पहला क्वेश्चन है कि second to the right of C कौन बैठा है। सी के सेकंड टू द राइट, यहाँ से देखो सी आउटसाइड देख रहा है, मतलब सेकंड टू द राइट इस डायरेक्शन में जाएगा, वन एंड टू। कौन बैठा है, जी बैठा है। Who sits, the one who sits fourth to the left of F likes which of the following food. F के फोर्थ टू द लेफ्ट में जो बैठा है, एफ यहाँ पे लेफ्ट कहाँ जाएगा, इस साइड जाएगा, वन टू थ्री एंड फोर। कौन बैठा है, ई। ई को क्या पसंद है, फ्राइज पसंद है। किसको पिज्जा पसंद है, पिज्जा किसको पसंद है, ए को पसंद है। डी की सिस्टर इन लॉ यहाँ पे कौन है, डी की सिस्टर इन लॉ कौन बनी यहाँ पे, एफ बन गई। कौन बन गई, एफ बन गई। यहाँ पे हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है। Who is the husband of the sister in law of D. अच्छा, हस्बैंड कौन है, एफ का हस्बैंड कौन बना, सी बना। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। Which of the following combination is true. D को इडली, बी को पाव भाजी, सी को डोसा। देख लेते हैं। डी को इडली पसंद है, यस। बी को तो सैंडविच है, ई सी को क्या, सी को तो पास्ता पसंद है, और एफ को, एफ को मैगी। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ये सही है कि डी को इडली पसंद है। तो यहाँ पे हमारे सारे क्वेश्चंस पूरे हो चुके हैं। आई आई होप आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो सेशंस को यूं ही देखते रहो, प्रैक्टिस करते रहो, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करो। इस बार एग्जाम डेफिनेटली क्लियर होगा। Good luck and stay happy.